वो इंट्रेस्ट नहीं दिखा रहा है आप में और आप इंट्रेस्टेड है उसमें वो देखना भी पसंद नहीं कर रहा आपको और आप उसको देखे बिना रह नहीं सकते हैं या सकती आप सामने वाले के दिल पर राज करना चाहती है या चाहते हैं और सामने वाले के दिल को या ख़बर ही नहीं कि कोई उसके लिए भी तड़़ रहा है फिर क्या कोई ऐसा सॉलुशन है आप अपना मुवी ने खोलना चाहती समाथ से भी डरती है परिवार से भी डरती है और डरते हैं आप उसके इनकार से क्या पता मैं अपने हिर्दे की बात तो उस तक रख दूं और कहीं सामने से इनकार हो गया तो जग हसाई हो जाएगी पर उस प्रेम का क्या करूँ जो पवित्र प्रेम का दियाद जल रहा है आपके हिर्दे में आप उसके प्रकास से प्रकाशित करना चाहती है अपने जीवन को सामने वाले को बताना चाहती है कि मैं तुम से कितना प्रेम करती हूँ पर न्तु कोई उपाय नहीं कि सिमित्र से कहूं तो वह भी हसेगा परिवार से कहूं और इनकार हो गई तब तो कही की बात ही नहीं रह जाएगी फिर क्या कोई उपाई है हाँ है एक उपाई केवल और केवल एक दिनों में आप सामने वाले के हिर्दय में जगा सकते हैं अपने प्रती उतना ही प्रेम जितना आप चाहते हैं उसे यह तो प्रेमी और प्रेमी का की बात हो गई यदि शादी भी हो गई है आपकी आप अपने पती से बहुत प्रेम करते हैं पर अंतु पती बस इस सादी को शादी की तरह निभा रहा है तुम पत्नी हो तुम्हें कपड़े मिल गया तुम्हें खाना मिल गया तुम्हें यह घर मैंने दे दिया रहू मेरे पड़िवार के साथ मस मुझसे जादा सुख और प्रेम की इच्छा ना करो मैं बहुत व्यस्त रहता हूँ मेरा इंट्रेस्ट मेरा मेरी पसंद जिस तरह की हो तुम उस तरह की नहीं हो मैं तुमसे कुछ कहने नहीं रहा तुम घर में रहो परन्तु तुम मेरी प्रेम यह नहीं बन सकती यह बात चुबती है आपके दिल को क्या कमी है मुझ में मैं क्यों तुम्हें पसंद नहीं तब ऐसी अवस्था में भी आप अपना दिवाना कर सकती है उसे और पुरुष भाई से भी कहूंगी या पुरुष के लिए भी है कि आप अपनी दिवानी कर सकते है उसे खुद अपनी पतनी को कभी-कभी लड़कियों की पसंद ऐसी होती है शादी तो आपसे हो गई माता-पिता की राजी से उसने शादी तो कर लिया आपकी पर हमेशा खुआप में डूबी रहती है मुझे ऐसा लड़का मिलता तो मैं जादा सुखी रहती मुझे ऐसा लड़का एक लड़का पॉलेज में था मैंने इंकार कर दिया तुमसे पहले जो रिस्ता आया था मेरी किसमत खराब थी मैंने इंकार कर दिया मतलब आप जहां संसार सौप रहे हैं अपने पत्मी को वह अलग ही पसंद की दुनिया में खोई है तो ऐसी अवस्था में भी आप यह परियोग करें किवल एक दिन में आप सामने वाले के हिर्दे में अपने लिए प्रेम जगा सकते हैं सामने वाले को अपना दिवाना बना सकते हैं जान लीजिये मैं कौन हूँ नमस्कार दोस्तों मैं हूँ खुश्मसिंग बहुत स्वागत बहुत अभी नंदन करती हूँ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल जोतिश ग्यान में कैसे है मेरे भाई हो कैसी है मेरे पहनू मेरे कमेंट सेक्सिन में जै माता दी हर हर महादे अवश्य लिखे और कोई समस्या भी हो तब भी अपने जनम ताडिक और अपना पूरा नाम के साथ अवश्य लिखे हैं संभव होगा मैं अवश्य अवश्य ही उसका जवाब दोंगी पढ़ती हैं वहाद की रिखाएं पढ़ती हो जनम कुणडली और आप कुछ ना बताए तो आपकी तकलीफ आपके चहरे से यहां तक की आपकी लिखे कमेंट से पढ़ लेती हूँ करम है कृपा है उपर वाले की प्रेम है आप सबका जब हम किसे से प्रेम करते हैं तो हमारा सुक्र बहुत एक्टिव हो जाता है बहुत जाग जाता है उस वक्त हमारे उर्जाएं बहुत संचार करती है लेकिन जब हमें प्रेम के बदले प्रेम नहीं मिलता और यह तो हुई प्रेम की बात है प्रेम ना मिलना तो एक बात है जब प्रेम के बदले अपमान मिलने लगे, तब तो हिर्दय की पीड़ा और अधिक बढ़ जाती है, आज जो टेक्निक बता रही हूँ, आज जो परियोग बता रही हूँ, आपके सुक्र को दस गुना जादा बढ़ा देगा, आपके भीतर का अट्रेक्शन इतना बढ़ेगा, आप अपने घर बैठे बैठे यहाँ परियोग करके, सामने वाले के हिर्दे में अपने लिए प्रेम स्ने और सम्मान जगा सकते हैं, उसे अपना दीवाना बना सकते हैं, चलिए विस्तार से बताती हूँ किस दिन करना है, यहाँ परियोग कैसे करना है, भूलकर भी कोई गलती ना करे, छोटा सा वशी करन है, परंतु पुर्ण विश्वास के साथ करें, यह विश्वास ही तो है, जो हर कदम में आपको जीत दिला रहा है, केवल और केवल सब दिन को प्याक कर, सुकल पक्च के सुक्रवार के दिन करें यहाँ परियोग, एक छोटा सा सफेद कागस का टुकुडाले, केवल सफेद सुक्र है, यह परियो बेड में जो चादर बिछे हो, वो हलकी गुलाबी रंगी या सफेद चादर बिछा दें, आज की रातरे आपको हलकी गुलाबी या सफेद चादर पड़ी सोना है, वैसे भी अपने कमरे को बहुत ज़्यादा लाल पीला पेंट ना करा है, बहुत ज़्यादा रंगीन तब आप लब को बहुत अट्रैक्ट कर पाएंगे। एक सीसे की गलास में थोड़ा सा जल ले लें। थोड़ा ही लें, हाफ गलास भी ले सकतें, पुल गलास भी ले सकतें, संपूर्ण पीना है आपको तो इतना ही पानी लें। पानी को बरबाद न करें। चग्रमा भी करता है। एक सफेद कागज ले लें और उस पर हरी कलम से मोटी मोटी अक्षरों में उसका नाम लिख दें, जिसे वश में करना चाहते हो। पुर्विदिशा की और चेहरा करके जमीन पर बैठ जाएं, आसन ना लगाएं। बेडरुम में जमीन पर बैठ जाएं। कागज जिस पर नाम लिखा है आपने बीच में नाम लिखें। छोटा ही कागज लें बीच में नाम लिख दें। रख दें उसे जमीन पर कागज पर और उसी पर एक गलास पानी रख दें। सीसे के गलास में पानी ले, ऐसे रखें आप, कि जब तुम पानी में ऐसे निहारो, तो पानी के भीतर, कागस पर लिखी वह नाम तुम्हें दिखाए दे, बात समझ में आई, हरे रंग से लिखा हुआ नाम तुम्हें चंद्र मा के माध्यम से दिखाए दे, ग्लास ना हो तो आप चौड़े मोवाला कटोई भी ले सकते हैं परंतु सीसे का जहां से नाम आपको साफ दिखे शांत मन से बैठ जाओ गहरी लंबी सास लो थोड़ा अपने इश्ट को जब लो मन सांत रखो आज तुम वो कर रही हो जो अन्ने कोई नहीं करेगा तुमारे लिए तुम यहां बैठे बैठे किसी को सूचना भेज रही हो अपनी ये उंगली सेकंड तनिष्टा उंगली के बादवाली उंगली को जल में डुबाओ उसके नाम को छुने की कोशिस को रो जल के मांध्यम से हाथ साफ रखना हाथ धूकर रखना इस जल को पीना है तुम्हें जल में डुबा कर उसके नाम को टच लो सीसा इसलिए लिया है गया है कि सीसा की गिंती किसी भी अलिमेंट्स में नहीं होती उसका कोई परभाव दूस परभाव नहीं होता है आपने चुआ उसके नाम को परंदु चंद्रमा के मार्धम से सुक्र और चंद्रमा का अद्बूत मेल है यह दोनों मिल जाए तो अट्रेक्शन बढ़ता है तामपते सुक मिलता है लव मैरिज होती है सामने वाला दिवाना रहता है आपका यह है सुकर और चंद्रमा वहीं सुकर के साथ राहो बैठ जाए तो फिर जगडे होता है दुख होता है नाम को अपने टच किया एक ग्यारह बार उसका नाम ले जिस नाम को अपने लिखा है एक ग्यारह बार उसका नाम ले और उसके बाद इस जल से उंगली उठा कर अपने दल पर रखें इसी उंगली को पूरे हाथ को नहीं केवल इसी उंगली को हिर्दे पर रखें, कुछ शड़ों के लिए आखे बंद करें, उसकी अनुभूती करें, इतनी गहरी अनुभूती करें, उससे वो कहना चाहें, जो आप मुख से नहीं कह सकतें, अपनी सारी बातें कह दें, अनुभूती करें, उससे सामने लाएं और अपनी सारी बातें कह द आई लव यू कहना चाहती हो, कहदो मैं तुमसे प्रेम करती हूँ, जल्द ही तुम्हारे साथ विवाह के पवित्र बंधन में बंधना चाहती हूँ, मैं तुमसे बहुत जादा प्रेम करती हूँ, उससे अवश्य कहें हिर्दे पर अपनी इस उंगली को रख कर ऐसा कहने के बाद आखें खोले उस जल को देखें और सीधे जल को उठा कर पी जाएं संपूर्न जल पी जाएं इस बीच मस्तिस्क में कोई अन्य बाते ना आए कोई क्रोध कोई द्वेस कोई माता पीता की बाते खाना क्या बनाना है बच्चे हला कर रहें जैसि कोई भी बाते ना आये मस्तिस्क में शांद हो मस्तिस्क दिन के समय करें या परियोग जल संपूर्ण पिने के बाद वह जो नाम आपने लिखा है उसे पूड़िया बांदे बिलकुल मोड़ दें और किसी भी जल में फेक दें कहीं भी जल में जहां वो ठंडक हो जहां वो गलकर चंदरमा में भी लीन हो जाए आप फेक दें के वहला आप एक बार ऐसा करें और देखिए सामने वाला सामने से चल कर आएगा और आप जो बुलवाना चाहती है उससे वह सामने से कहेगा एक बार अवश्य करें और अपना अनुभाव मेरे कमेंट सेक्शन में आवस्य साज हा करें तो आज के लिए इतना ही रखें अपना खयाल रखें अपनों का खयाल बहुत बहुत धन्यवाद